studyiq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के जमाने में भी आप देखेंगे जो पुराने ख्यालात के लोग हैं वो credit card से काफी ज्यादा डरते हैं। मतलब कि अगर मान लो किसी ने क्रेडिट, credit card ले लिया, मतलब एक प्रकार से उसने लोन लिया है, क्या वो लोन चुका पाएगा, नहीं चुका पाएगा, इसको लेकर पहले के समय काफी सारी धारणाएं रहती थी। लेकिन let me tell you, आज के डेट में बहुत से लोग, स्पेशली जो यंग जनरेशन है, वो credit card का इस्तेमाल बड़े अच्छे से कर रही है। बहुत से बेनिफिट्स होते हैं। मतलब मैं तो कहता हूं कि अगर आपके पास क्षमता है कंट्रोल करने की, अगर आपके पास credit card है और आपको पता है कि आपको कितना एक्सपेंडिचर करना चाहिए, कितना आप पेमेंट कर पाओगे वापस, तो अगर आप सही तरीके से उसका इस्तेमाल करें तो बहुत से बेनिफिट्स होते हैं। तो क्या हुआ है कि RBI का भी एक बड़ा डिसीजन आया है। आप सबको पता होगा, कोई भी आप credit card लेते हैं या फिर debit card लेते हैं, उसमें एक कार्ड नेटवर्क होता है। जैसे कि Visa लिखा होता है कुछ कार्ड के ऊपर, कहीं पर Mastercard लिखा होता है, और भारत के द्वारा स्टार्ट किया हुआ हमारा जो इंडिजीनियस है RuPay, अब ये भी धीरे-धीरे बढ़ते जा रहा है। तो क्या है कि अब ये जो कार्ड के ऊपर जो नेटवर्क लिखा होता है ना, Visa, Mastercard, RuPay, ये आप खुद से चूज कर सकते हो। जी हां, ये RBI करने जा रही है। आप देख सकते हैं RBI to let customers choose card network. तो ये कार्ड नेटवर्क होता क्या है, रोल क्या होता है। आज के डेट में भारत में बहुत तेजी से बूम आ रहा है credit card का, वो मैं आपको आंकड़े वगैरह सब कुछ बताऊंगा, और RBI ने ये फैसला क्यों लिया वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तीन लाइव बैच स्टार्ट किया जा रहा है studyiq के द्वारा। प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच, कोई भी आपको ज्वाइन करना है सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। ध्यान रखिएगा, इन सभी बैचेस के अंदर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाती है, क्लासेस लाइव होते हैं, पर्सनल मेंटर अलॉट किए जाते हैं आपको, टेस्ट होता है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, मतलब कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, हो क्या रहा है। देखिए, क्या आपके कार्ड के ऊपर Visa होना चाहिए, क्या आपके कार्ड के ऊपर Mastercard होना चाहिए, या फिर आप चाहते हो कि भारत का जो RuPay है क्या वो होना चाहिए। तो ये अब आप खुद से डिसाइड कर पाओगे। आज के डेट में जिस तरीके से credit card का बिजनेस भारत के अंदर तेजी से बढ़ रहा है, इसको देखते हुए RBI ने एक बहुत अहम, अहम फैसला लिया है। यहां पर RBI ने यह कहा है कि जो credit card इशूअर्स हैं, देखो एक तरफ होते हैं credit card इशूअर। अब कौन इशू करता है credit card, आप खुद बताइए। Debit card, credit card, ये बैंक्स इशू करते हैं या फिर नॉन बैंक्स कई बार इशू करते हैं, जैसे कि एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, एसबीआई हो गया।
आपका कोई खाता है बैंक के अंदर या फिर खाता नहीं भी है तो आप कार्ड ले सकते हो, credit card ले सकते हो इन बैंकों से। तो ये जो बैंक है वो क्या होती हैं, ये कार्ड इशूअर होती हैं, लेकिन उस कार्ड को सही से चलाने के लिए, नेटवर्क पूरा प्रॉपर करने के लिए यहां पर कार्ड नेटवर्क होता है। अलग-अलग कंपनीज हैं, जैसे कि दुनिया की सबसे जो दो इंपॉर्टेंट कंपनी है कार्ड नेटवर्क की, वो है Mastercard और दूसरा है Visa, हम सबको पता है, और भारत के द्वारा बनाया गया है RuPay. तो ये आपको आपके कार्ड पर देखने को मिलता है। लेकिन अभी तक क्या होता था कि जब भी आप कोई कार्ड लेते थे बैंक से, debit card या credit card, तो आपके पास चॉइस नहीं होता था कि आपके कार्ड में जो कार्ड नेटवर्क है क्या वो RuPay का होगा। जैसे कि मान लो आप ज्यादातर प्राइवेट बैंक का देखोगे, चाहे आईसीआईसीआई की बात करिए, एक्सिस की बात करिए, तो वो लोग क्या करते हैं कि उनका पहले से फिक्स रहता है कि आप कार्ड ले रहे हो तो इसके ऊपर अगर वो RuPay का दे रहे हैं तो RuPay ही होगा, अगर उसके ऊपर Visa का दे रहे हैं तो Visa वाला ही कार्ड नेटवर्क होगा। आपके पास चूज करने की जो फ्रीडम है वो नहीं हुआ करती थी। लेकिन अब जो है RBI इसको बदलने जा रही है और ये कह रही है कि ये कस्टमर्स की चॉइस होनी चाहिए कि वो किसका कार्ड नेटवर्क चाहते हैं। तो बेसिकली RBI ने प्रपोज किया है, RBI ने प्रपोज यही किया है कि जितने भी कस्टमर्स हैं, जो बैंक के कस्टमर्स हैं, वो किसी भी समय, चाहे कार्ड इशू करते समय या फिर आगे चलकर, अगर उनको लगता है कि उनका जो नेटवर्क है वो चेंज करना चाहते हैं, मान लो अगर किसी का Visa है लेकिन कुछ लोग कहेंगे कि नहीं हमें हमें Visa वाला नहीं चाहिए, फॉरेन कंपनी का है, विदेशी ब्रांड है, हमें यहां पर चाहिए हमारे देश का RuPay, तो आप अपने बैंक से बोल सकते हो कि मुझे अपने कार्ड के ऊपर जो कार्ड नेटवर्क है वो Visa वाला नहीं चाहिए, वो मुझे RuPay वाला चाहिए। ये यहां पर RBI ने एक प्रकार से फ्रीडम दी है, मतलब करने जा रही है। अभी के लिए RBI ने यहां पर एक ड्राफ्ट सर्कुलर जारी किया है बैंकों को, उनसे यहां पर पूछा है कि आपका क्या सोचना है इसके ऊपर, लेकिन अल्टीमेटली ये चीजें आप कह सकते हैं कि लागू हो जाएंगी। और साथ ही साथ यहां पर RBI ने यह भी कहा है बैंकों को कि देखिए आप किसी भी प्रकार का एग्रीमेंट मत करिए। बेसिकली क्या होता है ना कि जैसे भारत में कई सारे बैंक्स हैं, मान लो अगर आईसीआईसीआई की बात करें, एचडीएफसी की बात करें, तो ये लोग क्या करते हैं, ये जो बैंक्स हैं वो क्या करते हैं, कार्ड नेटवर्क के साथ एक इनफॉर्मल एग्रीमेंट कर लेते हैं, आपस में ही अरेंजमेंट कर लेते हैं और उनका टाई अप हो जाता है। जैसे कि अगर मान लो आप कोई कार्ड आईसीआईसीआई बैंक से ले रहे हो और आपको चाहिए कि वो RuPay आपको मिले या फिर Mastercard मिले, लेकिन आईसीआईसीआई बैंक ने टाई अप कर रखा है Visa के साथ, तो आपको अल्टीमेटली Visa वाला ही कार्ड लेना पड़ता है, आपके पास कोई चॉइस नहीं होती है। तो यहां पर बेसिकली RBI ने यह कहा है कि अब से जो है बैंक किसी भी प्रकार का कार्ड नेटवर्क के साथ एग्रीमेंट नहीं कर सकता, उनको यहां पर चॉइस देनी पड़ेगी कस्टमर्स को यहां पर कि कस्टमर क्या चाहता है बेसिकली, ठीक है। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि ये होता क्या है, मतलब कि हमें कार्ड किससे मिलता है, कार्ड मिलता है बैंक से, लेकिन उसके ऊपर ये जो RuPay है, Mastercard है, Visa है, ये एग्जैक्टली करता क्या है, इसका काम क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूं। देखो जो कार्ड नेटवर्क होते हैं ना वो बेसिकली एक सर्विस प्रोवाइड करते हैं, नेटवर्क प्रोवाइड करते हैं, सेंट्रलाइज्ड कम्युनिकेशन सिस्टम। कहने का मतलब यह है, अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखो, मान लो आप कस्टमर हो और फॉर एग्जांपल आपके पास एसबीआई का कार्ड है, मतलब कि जो इशूअर है कार्ड का कौन है, वो है एसबीआई, ये इशूअर हो गया, ठीक है। और आप कहीं पर शॉपिंग करने जा रहे हो, ठीक है, जैसे मान लो आप किसी दिल्ली के किसी शॉपिंग मॉल में, आप सेलेक्ट सिटी मॉल जा रहे हो दिल्ली के, ठीक है, वहां पर आप शॉपिंग करने जा रहे हो और मान लो वहां पर आप गए ज़ारा में, ठीक है, आपने कपड़े उपड़े खरीदे ज़ारा के अंदर। अब ज़ारा का जो अकाउंट है ना, वो अकाउंट है बेसिकली एचडीएफसी का, ठीक है, जैसे कि एग्जांपल मैं आपको कह रहा हूं, एचडीएफसी का अकाउंट है ज़ारा के पास। तो यहां पर क्या है, आपके पास कार्ड है एसबीआई का, जो मर्चेंट है उसके पास जो अकाउंट है वो है एचडीएफसी का। तो जब आप अपना कार्ड ज़ारा में जाकर स्वाइप करोगे, यहां पर मर्चेंट के पास जाकर स्वाइप करोगे, तो ये आपका पैसा कार्ड से कटकर ज़ारा वाले अकाउंट में चला जाए, इसका जो पूरा देखभाल है ना वो किया जाता है नेटवर्क के द्वारा। इसी को कहते हैं कार्ड नेटवर्क। I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि कार्ड नेटवर्क कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कार्ड नेटवर्क नहीं होगा तो जो पूरा सेंट्रलाइज सिस्टम है वो वर्क नहीं करेगा। आपके बैंक ने तो आपको कार्ड इशू कर दिया, लेकिन आप उस कार्ड को हर जगह तभी इस्तेमाल कर सकते हो जब ये पूरा सिस्टम काम करता है, सेंट्रलाइज सिस्टम काम करता है। तो ये सिस्टम, ये जो नेटवर्क है ना, यही प्रोवाइड किया जाता है इन कार्ड नेटवर्क के द्वारा, चाहे Visa हो, Mastercard हो, अमेरिकन वो हो गया, RuPay हो गया, इन सब के द्वारा ये सारी चीजें दी जाती हैं। अब क्वेश्चन आपके मन में यह आना चाहिए कि आखिरकार RBI इसको बदलना क्यों चाहती है, RBI यहां पर जो कस्टमर है उसको चॉइस क्यों देना चाहती है। देखो यहां पर जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल रहा था, जो प्रॉब्लम आ रही थी वो ये है कि कई सारे बैंक्स क्या करते थे, इनफॉर्मल तरीके से एग्रीमेंट कर लेते थे कार्ड नेटवर्क के साथ। जैसे मैंने आपको बताया आईसीआईसीआई बैंक ने यहां पर टाई अप कर लिया Visa के साथ, एचडीएफसी बैंक ने टाई अप कर लिया Mastercard के साथ। तो जब आप कोई कार्ड लेने जाते थे तो आपको कंपलसरी वो कार्ड नेटवर्क लेना ही पड़ता था। वैसे मैं आपको बता दूं, जब आप कोई पर्टिकुलर कार्ड नेटवर्क चूज करते हो तो आपको कई सारे बेनिफिट्स भी होते हैं। आपने देखा होगा कहीं पर Visa चलता है या फिर कहीं पर जो है Mastercard नहीं चलता, कहीं पर Mastercard चलता है, कहीं पर Visa नहीं चलता। कई बार ऐसे सिनेरियोज आ सकते हैं। तो अल्टीमेटली चॉइस किसकी होनी चाहिए? चॉइस होनी चाहिए कस्टमर्स के पास। इनफैक्ट यहां पर RBI का यह भी कहना था कि कहीं ना कहीं भारत के अगर आप टू प्राइवेट बैंक्स को देखो तो उन्होंने Visa के साथ टाई अप कर रखा है, तीसरे बैंक ने Mastercard के साथ टाई अप करता, कर रखा है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये कंड्यूसिव एनवायरनमेंट नहीं है कस्टमर्स के लिए। कस्टमर्स को चॉइस मिलनी चाहिए। यहां पर बैंक्स फोर्स नहीं कर सकते कस्टमर को कि हम आपको सिर्फ RuPay वाला देंगे या फिर Visa वाला देंगे या फिर Mastercard वाला देंगे। जो कस्टमर कहेगा वो यहां पर देना पड़ेगा। और इनफैक्ट आपको याद हो कुछ दो साल पहले जो है RBI ने अब, अब जो है बैन भी लगा दिया था Mastercard के ऊपर, अमेरिकन एक्सप्रेस के ऊपर, डाइनर्स क्लब के ऊपर, क्योंकि उनके ऊपर यहां पर कहा गया था कि आप जो रूल फॉलो करना है लोकल डेटा स्टोरेज का वो फॉलो नहीं कर रहे हैं। ये, ये दो साल पहले किया गया था, लेकिन अल्टीमेटली ये जो बैन है उसको लिफ्ट कर दिया गया, हटा दिया गया, ठीक है, अभी वो बैन नहीं है। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं आप देख सकते हो, I hope कि आपको समझ में आया होगा कि आखिरकार RBI ये डिसीजन क्यों ले रही है। जहां तक बात है भारत की मार्केट की, कि भारत में credit card का मार्केट कितना बड़ा है, यह आपको डेटा से समझ में आ जाएगा। देखिए RBI के डेटा के हिसाब से credit card outstanding has soared to rupees two lakh crore. मतलब कि आउटस्टैंडिंग मतलब कि ओवरऑल पूरे देश के अंदर जितने भी लोगों के पास credit card है उन्होंने जो खर्च किया है, तो आज के डेट में आउटस्टैंडिंग जो अमाउंट आप देखोगे ना वो दो लाख करोड़ को भी क्रॉस कर गया है। मतलब दो लाख करोड़ बकाया है, ये कस्टमर्स को पेमेंट करना है। और ये आप देख सकते हो कि आ, साल दर साल के अगर हम उस पर देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस तो 29.7 परसेंट का राइज आपको देखने को मिलेगा। आज के डेट में बैंकों ने लगभग साढ़े आठ करोड़ credit card इशू किए हुए हैं till April 2023। Monthly credit card का जो पेमेंट होता है, क्या आपको पता है, वो एक लाख करोड़ हर महीने एक लाख करोड़ से ज्यादा का पेमेंट किया जाता है। और इनफैक्ट अप्रैल 2023 में आप देखोगे तो 1.3 लाख करोड़ का टोटल पेमेंट credit card के ऊपर किया गया था कस्टमर्स के द्वारा। तो ये जो सर्ज है ना credit card का, ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि भारत के अंदर एक पॉजिटिव इंडिकेटर है of the growing purchasing power. अगर कोई लोग credit card का इस्तेमाल कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है ना उनकी इनकम बढ़ रही होगी, तभी तो वो credit card का इस्तेमाल कर रहे हैं और उनकी परचेजिंग पावर बढ़ रही है। तो इसकी वजह से ये देश की तरक्की को दिखाता है। आउटस्टैंडिंग डेट दो लाख करोड़ आज के डेट में है, ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं लोग अपनी जो आकां-, जो आकांक्षाएं हैं, नीड्स हैं, उसको फुलफिल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ यहां पर यही बोला जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि सही अवेयरनेस होना चाहिए कि credit card का कैसे इस्तेमाल हो, उनके राइट्स क्या हैं, वो सब कुछ यहां पर होना चाहिए। और ज्यादातर यहां पर एक्सपर्ट्स का कहना है कि जो credit card का इस्तेमाल होता है वो आ, कुछ इंटेंसिव सेक्टर में होता है, जैसे ट्रैवल करते समय लोग करते हैं इसका इस्तेमाल, होटल्स वगैरह जब पेमेंट करना होता है उसका करते हैं, टूरिज्म के समय वहां पर ज्यादातर होता है। लेकिन आज के डेट में आप देखोगे लगभग हर एक चीज में, जी हां, लगभग हर एक चीज में credit card का इस्तेमाल होने लगा है। क्योंकि क्या होना है, मैं आपको बताया था स्टार्टिंग में ही कि लोग इसका फायदा लेने लगे हैं। आपको पॉइंट्स मिलता है जब आप credit card से स्पेंड करते हो तो, तो लोगों को लगता है कि हम कैश क्यों दें जब हमें यहाँ पर फैसिलिटी मिल रही है, साठ दिन का यहाँ पर एक तरह से इंटरेस्ट फ्री लोन मिल जाता है, तो हम क्यों यहाँ पर दूसरा कोई जो है पैसा इस्तेमाल करें। तो लोग इसकी वजह से नॉर्मल ट्रांजैक्शन में भी credit card का इस्तेमाल करने लग गए हैं। और आपको पता ही है कि धीरे धीरे अब यूपीआई में भी credit card को जो है इंटीग्रेट किया जा रहा है, वहां से भी अब आप कर पाओगे धीरे धीरे। तो देखते हैं, आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जितनी भी चीजें थी वो आपको समझ में आ गई होंगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि RuPay के बारे में दो स्टेटमेंट है, यहां पर बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी करो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।